हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज फिर हम अपने DSSSB political science की तैयारी करेंगे। और DSSSB PGT political science की तैयारी में आज हम क्या देख रहे हैं, नेक्स्ट आपका स्थानीय सरकार यानी कि एनसीईआरटी देख रहे हैं। एनसीईआरटी यानी कि क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी में आज का टॉपिक क्या है हमारा, स्थानीय सरकार यानी कि स्थानीय सरकार या स्थानीय शासन, आपका कुछ भी कह लीजिए। स्थानीय शासन क्या है, एक तरह का जैसे हमारी एक तरह की लोकल गवर्नमेंट होती है कि लोकल गवर्नमेंट हमें क्या करती है, जैसे गांव में आपकी पंचायत, वो एक तरह का क्या है, लोकल गवर्नमेंट है। और लोकल गवर्नमेंट यानी स्थानीय शासन आपके किस तरह से मदद करती है, कहीं ना कहीं एक तरह से जहाँ पर यानी कि आपको मैंने क्या बताया था, पूरी गवर्नमेंट यानी गवर्नमेंट क्या है, अलग-अलग हिस्सों में बटी हुई है, अलग-अलग हिस्सों में बटी हुई है और वही कहीं ना कहीं वह शासन के कार्य को सुव्यवस्थित रूप से चला रही है। अब वही कार्य क्या कर रहा है, यानी कि उसमें आ क्या आ रहा है, स्थानीय शासकीय या फिर स्थानीय सरकार के तौर पे हमें देखने को मिलता है, जैसे कि हमें लोकल, जिसे हम लोकल गवर्नमेंट कहते हैं। अब स्थानीय सरकार क्या, यानी कि स्थानीय सरकार क्यों, यानी कि इसमें बताया क्यों ज़रूरत है या फिर क्या एक तरह से क्या प्रेजेंट कर रही है। देखिए स्थानीय सरकार का काम यह है, जैसे ग्राम पंचायत, यानी ग्राम पंचायत में क्या है, आप क्या कर रहे हो, एक स्थानीय सरकार है, वो क्या कर रही है, एक लोकल गवर्नमेंट है जो कहीं ना कहीं आपको क्या कर रही है, आपके आसपास की सुव्यवस्थित रूप से कार्य को चला रही है। सुव्यवस्थित रूप से उस ज़िले में यहाँ पे जहाँ पर भी आप रहते हैं उसको यानी कि सुव्यवस्थित रूप से सही तरह से चलाने का कार कार्य कर रही है, जिसे क्या कहते हैं, हम लोकल गवर्नमेंट के तौर पर मानते हैं। चलिए आगे चलते हैं। यानी कि इसमें क्या आएगा आपका, गांव में जैसे गांव और जिले स्तर पर शासनीय यानी शासन क्या है करती है। और इस यानी एक तरह से स्थानीय शासन आम आदमी के सबसे नज़दीकी शासन होता है, जिसे क्या कहते हैं, कहीं ना कहीं स्थानीय शासन का नाम दिया जाता है। यह आम नागरिकों की समस्या और उनके रोज़मर्रा के ज़िंदगी में जो कहीं ना कहीं जो यानी स्थानीय शासन के मान्यता है कि स्थानीय शासन क्या एक तरह से क्या करता है, लोकतांत्रिक जो एक तरह से लोकतांत्रिक सरकार है उसका कहीं ना कहीं एक नज़दीकी एग्जाम्पल है, यानी कि नज़दीकी क्या है उनका एग्जाम्पल माना जाएगा। लोकल गवर् यानी कि इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, एक तो लोकल गवर्नमेंट क्या है जो आपकी क्या है, आ, पंचायत है। यानी कि पंचायत के बारे में क्या क्या है, लोकल गवर्नमेंट, यानी कि जो भी मुकदमे हो, जैसे कि आपने कहा, आ, वो देखा था कि पंचायतों क्या कहा, एक तरह से माना जाता था कि कहीं ना कहीं एक अदालत के बराबर माना जाता था और पहले, और अदालत के बराबर इसलिए माना जाता था जो उनके फैसले होते थे वो कहीं ना कहीं उनको चुनौती नहीं दी जाती थी, ये भी माना जाता था। आ, कल पर कहीं ना कहीं वो है जो अगर उस तरह के मुकदमे हैं जो कहीं ना कहीं आ, आ, एक तरह से न्यायालय के द्वारा ही पूर्ण होते हैं तो न्यायालय द्वारा चलाए जाएंगे। भारत में स्थानीय शासन का विकास, यानी भारत में स्थानीय शासन का विकास कहीं ना कहीं पहले समय से चला आ रहा है। और इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना, जो एक क्वेश्चन सबसे फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे पहले, यानी कि सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था कहाँ पर शुरू हुई, तो वो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है राजस्थान, और यानी कि राजस्थान वाला क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो आपको पता होना चाहिए पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले कहाँ शुरू हुई थी। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या कहा था, इसका थोड़ा सा एक तरह से ब्रीफली कहीं ना कहीं वो उस गवर्नमेंट को ज़्यादा जोर दिया था। जैसे यहाँ पर भी कहीं लिखा होगा कहीं ना कहीं, आधुनिक समय में स्थानीय शासन निर्वाचन निकाय 1882 के बाद अस्तित्व में आया और उस वक्त लॉर्ड रिपन भारत के वायसराय थे। उन्होंने इस इस निकाय को बनाने की दिशा में पहला कदम, यानी कि पहला, ठीक है, तो उसमें उन्होंने पहला कदम यानी कि कदम उठाया। उस यानी उस वक्त उस मुकद यानी कि लोकल बोर्ड कहा जाता था। बहरहाल इस दिशा में प्रगति बड़ी धीमी गति से ही रही और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने सरकार ने से सरकार से मांग की गई स्थानीय बोर्ड को ज़्यादा कारगर बनाने के लिए वह ज़रूरी कदम उठाए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी गवर्नमेंट ने क्या करा, इंडियन एक्ट के अनुसार 1919 में बनाए बनाने पर एक प्रांत में ग्राम पंचायत बने और 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के बाद यह प्रवृत्ति जारी रही। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। तो यानी कि स्वतंत्रता प्राप्त यानी स्वतंत्र भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दिनों में महात्मा गांधी ने जोर देकर क्या करा, आर्थिक और राजनीतिक सत्ता का विकेंद्रित करण कर होना चाहिए, ये बात कहीं ना कहीं कही और ग्राम पंचायतों को मजबूत बनाने के लिए कहीं ना कहीं उन्होंने पहल करी थी, जिसे हम क्या करते हैं लोकल गवर्नमेंट के तौर पर जानते हैं। ठीक है, और आपने जो लोकल गवर्नमेंट के कहीं ना कहीं आपने कहीं उनके उनके कार्य, जैसे कि आपने देखा होगा क्या कर रहा है आ, आजकल की हमने कहीं ना कहीं जो सड़क का निर्माण है, यानी ग्रामीण सड़क का निर्माण है, और उस पर कहीं ना कहीं आपने देखा होगा सोलर पैनल क्या लग रहे हैं, लाइटें लग रही हैं, उसके आसपास रोडों के आसपास बेंचें बिछ रही हैं, कहीं ना कहीं वो क्या काम कर रहा है, जो कहीं ना कहीं हो रहा है वो कार्य यानी कार्य हो रहा है वो कहीं ना कहीं लोकल गवर्नमेंट के नज़रिए से ही हो रहा है और वही क्या क्या कार्य करता है, एक तरह से हमें बताता है वो कार्य कहीं ना कहीं कि हाँ सरकार लोकल गवर्नमेंट भी काम सुव्यवस्थित रूप से कर रही है, जो हम पहले कहते थे कि कार्य नहीं हो रहा है। चलिए आगे चलते हैं। भारत सरकार यानी कि स्वतंत्र भारत में स्थानीय शासन यानी कि संविधान के फोर्टी सेवेंटी थ्री और सेवेंटी फोर संविधान संशोधन के बाद स्थानीय सरकार को मजबूत आधार मिला, लेकिन इससे पहले स्थानीय शासन में निकाय बनाने के लिए कुछ प्रयास हो चुके थे। इसके क्या है, जैसे कि आपने क, क, यानी कि कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम हुए और प्रोग्राम भी इस तरह के हुए कहीं ना कहीं जो जैसे अभी मैंने बताया कि रोड किनारे क्या हुआ, बेंच आई, गाड़ियाँ को यानी कि जहाँ पर क्या है गाड़ी नहीं है वहाँ पर गाड़ी होनी चाहिए, एक जगह से दूसरी जाने जगह जाने के लिए बसें होनी चाहिए और रोड सुव्यवस्थित रूप से होना चाहिए, लाइटें होना चाहिए। तो ये कहीं ना कहीं सरकार का काम क्या है उसको सुव्यवस्थित रूप से कार्य करने की बात कहेगी। ये जो आपका प्राइमरी स्कूल है वो प्राइमरी स्कूल भी कहीं ना कहीं आपकी लोकल गवर्नमेंट के अंडर ही चलता है और वो कहीं ना कहीं लोकल गवर्नमेंट के अंडर क्या है उसका कार्य को सो आपने देखा होगा जब जब भी कहीं ना कहीं आप प्राइमरी की बात करते हैं तो प्राइमरी में क्या होता है कि प्रधान यानी कि प्रधान के अंदर उस कार्य को सुव्यवस्थित रूप से चलाया जाता है। और जो कहीं ना कहीं सेकेंडरी स्कूल है, सेकेंडरी स्कूल कहीं ना कहीं अलग तरह से यानी कि एक से पाँच, एक से पाँच और छः से आठ, ये दोनों कहीं ना कहीं प्रधान के महत्व से या जिसे हम क्या कहते हैं लोकल गवर्नमेंट के तौर पर चलाए जाते हैं। फिर आगे चलते हैं, संविधान के सेवेंटी थ्रीवें और सेवेंटी फोरवें संशोधन के बाद में यानी नाइनटीन एट्टी नाइन में केंद्र सरकार ने दो संविधान संशोधन की बात आगे बढ़ाई। इस संशोधन में लक्ष्य स्थानीय शासन को मजबूत करना और पूरे देश में इसके कामकाज को बनावट के एक रूपता लाना था। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं हमें क्या करना था, सरकार यानी कि सरकार को जो सरकार का जो रूप है उसको सुव्यवस्थित रूप से बढ़ाना। नाइनटीन नाइन्टी टू में संविधान के सेवेंटी थ्री या सेवेंटी फोर में संशोधन से यानी कि संसद से पारित हुआ। संविधान के सेवेंटी थ्री संशोधन में गांव के स्थानीय शासन से जुड़ा था। इस संबंध में पंचायती राज व्यवस्था की स्थान यानी पिता यानी कि संस्थाओं से है। संविधान के सेवेंटी फोरवें संशोधन में शहरी स्थानीय शासन नगर पालिका से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? नगर पालिका से। ये किससे जुड़ा हुआ है? क्या है? पंचायत राज से, और ये है नगर पालिका से। और ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया है तो आपको पता होना चाहिए। एक ये मैंने जो बताया था अभी कि सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था कहाँ थी, और दूसरा ये पूछे गए हैं संशोधन, ठीक है, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। 1993 में 73 और 74 संशोधन लागू हो गए थे, ठीक है। तो इसमें आपसे पूछा गया जाएगा 74वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है, 73वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। 73वें संविधान संशोधन में क्या है, त्रिस्तरीय यानी कि यानी कि त्रिस्तरीय बनावट आ गई। अब त्रिस्तरीय बनावट में क्या है, इसमें क्या हो गया, पंचायती राज व्यवस्था का ढंग तीसरे तीन स्तरीय हो गया। जैसे सबसे पहले नज़दीकी पहल यानी कि ग्राम पंचायत आती है, और ग्राम पंचायत के दायरे के में एक अथवा एक से ज़्यादा गांव होते हैं, मध, यानी कि मध्य स्तरीय यानी कि बीच के में एक तरह से ब्लॉक जिसे खंड के यानी कि कहा गया। फिर उसके बाद क्या आ गया, फिर उसके बाद क्या आ गया, स्थानीय सरकार के निकाय में मंडल या तालुका, भाई क्या हो गया, पंचायत कहलाई जाने लगी। इस पर यह प्रदेश आकार को छोटा हो यानी कि छोटा है, वह क्या कहा, मंडल या तालुका में अंदर आ गया। और पंचायती यानी मध्य स्तरीय को बनाने की जरूरत नहीं है। सबसे ऊपर पर क्या है, एक तरह से जिला पंचायत का स्थान कहा गया और इसे कहीं ना कहीं ग्रामीण इलाके आते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ, संविधान संशोधन में क्या कह रहा है, प्रावधान किया गया और अनिवार्य रूप से पंचायत के एक तरह से मत क्या कराने की बात कही गई, चुनाव की बात कही गई। फिर आके चुनाव की बात कहेगा, चुनाव में क्या है, यहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था तीन स्तर यानी कि तीन स्तर के चुनाव सीधे जनता से कराए जाते हैं। क्या किससे कराए जाते हैं, जनता यानी जनता चुनती है अपने निकाय एक तरह से अपनी सरकार को और कहे अपने प्रदेश में, यानी कि आपको पता है पंचायत ने अवधि कितने साल की, 5 साल की होती है। और यदि प्रदेश में सरकार 5 साल को पूरा होने से पहले पंचायत को भंग हो जाए तो इनके 6 महीने के अंदर क्या है, नए चुनाव कराए जाते हैं और अनिवार्य स्थानीय क्या है, सुनिश्चित करने वाली महत्वता की बात की गई है, ठीक है। फिर आ, क्या करते हैं, आरक्षण की बात करी गई, आरक्षण की बात करी गई। आरक्षण में आपको पता ही है कि महिला और एससी और एसटी के लिए कहीं ना कहीं आरक्षण की बात करी गई है, ठीक है। अब विषय की स्थान यानी कि स्थानांतरण यानी कि 29 विषय को पहले राज्य सूची में थे, अब क्या है यानी कि अब पहचान करके संविधान के 11वीं अनुसूची में दर्ज किया गया है कि इन विषयों को पंचायती राज स्थानीय हस्तांतरण किया जाएगा और अधिकांश मामलों में इस विषय को स्थानीय रूप में दिखाया गया। जैसे कि आपके क्या है, ये आपके पूरे के पूरे यानी कि विषय दिखाए हैं, यानी कुछ विषय आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि क्या होता है, यानी कि सरकार जो है लोकल गवर्नमेंट होती है, जिसे हम क्या कहते हैं लोकल गवर्नमेंट कहते हैं, पंचायत के, पंचायत कैसे कर, कर ले आती है, यानी कर किस तरह से वसूल करती है, वो यही कहीं ना कहीं पूरी की पूरी व्यवस्था रहती है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या कह रहा है, अनुच्छेद थ्री फोर्टी थ्री छः के कह रहा है पंचायतों की शक्ति प्राधिकार और उत्तरदायित्व किसी प्रदेश में विधायक का यानी कि विधायिका कानून बनाकर ग्राम ग्रा, यानी ग्यारहवीं अनुसूची में दर्ज मामले को पंचायत को ऐसे शक्ति का प्राधिकार प्रदान कर सकता है। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं बताया गया। राज्य के चुनाव के यानी कि ये बताया गया, राज्य वित्त आयोग ये बताया गया है। सेवेंटी फोर में क्या है, नगर पालिका के बारे में बताया गया और ये क्या क्या करता है, कम से कम पाँच हज़ार से की जनसंख्या हो। दूसरा क्या है, कामकाजी पुरुष में, में कम से कम पिचहत्तर प्रतिशत खेती बाड़ी में काम से अलग मामले में हो। और फिर क्या है, जनसंख्या कम से कम चार हज़ार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर होना चाहिए, ये कहीं ना कहीं दो हज़ार इक्कीस के मामले के अनुसार बताया गया। यानी कि वहाँ पर क्या है पंचायत था, यहाँ पर क्या है नगर निगम है की बात कही गई है। और मेनली इसमें सबसे ज़्यादा पूछा जाता है सेवेंटी थ्री संशोधन किससे है और सेवेंटी फोर संविधान संशोधन किससे संबंधित। ठीक है, तो और ये क्या है, इससे संबंधित आपका प्रावधान कहीं ना कहीं बताया गया है। तो ये था आपका चैप्टर। इसमें तीन चीज़ पूछी जाती है, तो तीनों चीज़ आपको पता होनी चाहिए। एक तो क्या है, क्या है पंचायत, यानी कि पंचायत की शुरुआत कहाँ से हुई। दूसरा क्या है, संविधान संशोधन 73 किससे संबंधित है, संविधान का संशोधन 74 किससे संबंधित है। यानी कि तीन क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं। तो ये क्या है, क्या ये कहीं ना कहीं आपके लिए इस चैप्टर का इम्पोर्टेंस है, यानी कि तीन क्वेश्चन आपके इस चैप्टर से देखने को आपको मिलेंगे। ठीक है, चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.